तो now here it is example number four. You have to find a quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are minus three and two respectively. तो आपको बनाना है एक quadratic polynomial फाइंड करना है। तो हम सब जानते हैं कि quadratic polynomial की जो बेसिक फॉर्म होती है वो होती है a x square plus b x plus c. ये एक quadratic polynomial की बेसिक फॉर्म होती है। तो आपको फाइंड करना है कि एग्जैक्ट पॉलिनोमियल कौन सा है। देखिए ऐसा है कि अगर आपको बताना है कि ये पॉलिनोमियल कौन सा है तो उसके लिए आपको इसके कोएफिशिएंट्स की वैल्यू पता होनी चाहिए कि अगर आपको ए, बी और सी की वैल्यू मालूम चल जाए तो उसके बाद आप इस वैल्यू को इस इस पॉलिनोमियल इस फॉर्म में पुट कर देंगे and you will get then exact polynomial जो आपको चाहिए। अब इसके लिए इन्होंने यहाँ पे ये आगे हिंट दिया हुआ है कि जो sum and product of whose zeros, यानी जिस पॉलिनोमियल जो पॉलिनोमियल आपको जो पॉलिनोमियल आपको निकालना है उसके सम और प्रोडक्ट जो है उसके जीरोस के वो है minus three and two, minus three and two. तो यानी जो सम ऑफ सम ऑफ आपके रूट्स हैं उस पॉलिनोमियल के वो कितने दिए, माइनस थ्री दिया हुआ है, और जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हैं वो क्या दिया हुआ है आपको, टू दिया हुआ है। तो हमने सीखा था क्लास के अंदर कि सम ऑफ रूट्स जो हैं लेट से वो अल्फा और बीटा है इस पॉलिनोमियल के, राइट। तो अल्फा प्लस बीटा जो है वो आपको कितना दिया हुआ है, माइनस थ्री दिया हुआ है, और अल्फा इंटू बीटा बेटा आपको क्या दिया हुआ है, टू दिया हुआ है। और हमने सीखा था क्लास में कि अल्फा प्लस बीटा जो कि माइनस थ्री है वो क्या होता है, हमेशा माइनस बी अपॉन ए के बराबर होता है। ठीक है बच्चे, माइनस बी मतलब you can say like this minus of b, b यहाँ पे क्या है, एक्स का कोफिशिएंट है, तो फॉर्म वो क्या था, minus of coefficient of x, तो वो क्या है, बी है, और नीचे है ए, ए क्या है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, तो नीचे क्या आता था, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आता था, राइट, वो उसका बेसिक फॉर्मूला था। तो अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, two, right, sorry alpha into beta का हमने क्या लिखाया था, वो होता था आपका सी अपॉन ए, क्या होता था, सी अपॉन ए, और सी क्या था, कांस्टेंट, ए अगेन वही एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट था, राइट। तो अब देखो हम यहाँ से ए बी एंड सी की वैल्यू कैसे निकाल पाएंगे, तो देखो लेट्स से है बेटा ये हो गया आपका minus three is equal to minus b upon a. अच्छा अब देखो माइनस थ्री को I can write minus three upon one, बात तो वही है, और ये आपका माइनस बी अपॉन ए के बराबर है, है ना भाई, ठीक है। तो अब यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, अगर आप कंपेयर करेंगे इसको, राइट, इसको इससे कंपेयर करो, इसको इससे कंपेयर करो, और ए की वैल्यू क्या आ रही है बेटा, वन आ रही है। सिमिलरली जब आप नीचे कंपेयर करते हैं, ये देखिए ये, तो इसको मैं टू अपॉन वन लिख सकता हूँ सी अपॉन ए को, सिमिलरली अब आप देखो जरा ध्यान से, यहाँ से c की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, टू आ जाएगी, और a की क्या है, वन है। तो, तो यानी यहाँ से हमने क्या देखा, by comparing these two things, right, तो हमने क्या देखा कि जो a की वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, वन आ रही है, और b की वैल्यू क्या आ रही है बेटा, थ्री आ रही है, और c की वैल्यू क्या आ रही है बेटा, टू आ रही है। तो मिल गया हमको a b and c के आंसर वैल्यूज। अब इन वैल्यूज को यहाँ पे आप पुट कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप पुट करेंगे तो आपका क्या आएगा, a क्या वन है, one into x square, right, b क्या आपका थ्री है, so three into x, c क्या बेटा टू है, तो ये आपका पॉलिनोमियल क्या बन गया, x square plus three x plus two. ये आपका एक ऐसा पॉलिनोमियल बन गया, एक ऐसा, ठीक है, जिस जिसकी सम ऑफ zeroes कितने हैं, माइनस थ्री है, और प्रोडक्ट ऑफ zeroes क्या है, टू है, ठीक है। This is just one polynomial, but you can actually also find other polynomials, ठीक है। वो वो लेट से k कोई भी रियल नंबर है तो वो हमेशा इस फॉर्म का होगा, k into x square plus three x plus two. अब k की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, मान लीजिए मैं इस पॉलिनोमियल को पूरे के पूरे के पूरे के पूरे पॉलिनोमियल को मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तब भी वो उसी फॉर्म का होगा, थ्री से करता हूँ तब भी उसी फॉर्म का होगा, ठीक है। खैर इतना भी आप अभी आप आप ये समझिए कि हाँ ये ये पॉलिनोमियल क्या है, x square plus three x plus two, क्योंकि ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी क्लास में डिस्कस कर चुके थे, right. So no need to worry about it. अगर आपको कोई भी डाउट आता है मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, ठीक है, मैं आपको वहीं पे बता दूंगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ बेटा आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, ठीक है। अब ये बेटा एक तरीका था इसको सॉल्व करने का, this is point number one, right. हम इसी क्वेश्चन को एक और तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, उसका एक बेसिक सा फॉर्मूला है, अगर आप उसको लर्न कर लेंगे तो डेफिनेटली आपको उसमें दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। वो बेसिक फॉर्मूला क्या था, वो था x square minus minus sum of roots into x, one second here, तो x square minus sum of roots into x plus product of roots plus product of roots. तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं, x square sum of roots क्या है बेटा, alpha plus beta into x, right. Product of roots क्या है, अल्फा इंटू बीटा। तो अभी हमने देखा था अल्फा प्लस बीटा क्या है बेटा, माइनस थ्री है into x, right. Product of roots क्या है बच्चे, टू है।
तो सॉल्व करें, एक्स स्क्वायर माइनस माइनस क्या हो गया, plus three x plus two, यही तो निकाला था ना हमने अभी, सेम चीज x square plus three x plus two, x square plus three x plus two, ठीक है। तो ये सेकेंड वे हो गया, या तो आप सिंपल इस फॉर्मूले को मेमोराइज कर लो, वही ये भी डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, या फिर आप इस तरीके से आप निकाल सकते हैं कोफिशिएंट्स की हेल्प से भी, ठीक है। So these are the two methods, two ways you can solve this question. I hope you get this point right, and if you have any difficulty please comment me in the comment section. Thank you.